हाय एवरीवन, आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके सिस्टम में, कंप्यूटर में, लैपटॉप में वाईफाई कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, वाईफाई का आइकन शो नहीं हो रहा है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, तो आज के इस वीडियो हम यही जानेंगे, इसे सॉल्व करने का तरीका जानेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं हमारे में वैसे इंटरनेट कनेक्ट है और हमारा वाईफाई सही तरीके से वर्क कर रहा है, लेकिन आपके में अगर वाईफाई वर्क नहीं कर रहा है, जैसे कि मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर राइट क्लिक करके ओपन नेटवर्क शेयरिंग सेंटर पर, यहाँ पर देखिए आपके में वाईफाई नहीं आ रहा होगा, ना ही यहाँ पर वाईफाई आइकन शो हो रहा होगा। तो इसको हम सॉल्व करना है, तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, इसके लिए हमें, जैसे मैंने अब इसको ओपन किया था, यहाँ पर राइट क्लिक करके ओपन नेटवर्क इंटरनेट सेटिंग पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज ओपन होगा। इसके बाद हमें चेंज एडाप्टर सेटिंग पर जाना है। चेंज एडाप्टर सेटिंग पर जाने के बाद अब हमारा यहाँ पर एक वाईफाई का जो एडाप्टर है वो शो होगा। देखिए यहाँ पर जैसे कि हमारा ये है, तो आपको भी इसी तरह से चेक कर लेना है और यहाँ पर चेक करना है कि ये कहीं डिसेबल तो नहीं है। डिसेबल होगा तो कुछ इस तरह का डिसेबल होगा। यहाँ पर देखिए, ये देखिए जिसमें डिसेबल कर दिया है तो यहाँ पर ये डिसेबल होगा और यहाँ पर देखिए आपका वाईफाई आइकन नहीं आएगा, ना ही सिग्नल आएंगे वाईफाई के। तो मेक श्योर आपको इसे चेक कर लेना है, अगर डिसेबल है तो इसको इनेबल कर लेना है, अगर इनेबल है तो आपको इसे एक बार डिसेबल जरूर करना है, डिसेबल करने का फिर से इसको इनेबल कर देना है। जैसे आप इनेबल करेंगे तो मे भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। यहाँ पर देखिए, यहाँ इनेबल हो चुका है, यहाँ पर वाईफाई आइकन आ चुका है। अगर इसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ इसको आपको अपने जो वाईफाई का जो नाम है, वाईफाई का नाम है उसको चेक कर लेना है एक बार। यहाँ पर देखिए जो भी वाईफाई का नाम आपका शो हो रहा है उसे चेक कर लेना है। इसके बाद हमें यहाँ पर मिनिमाइज़ करना है इसको और हमें this PC पर राइट क्लिक करना है और मैनेज पर क्लिक करना है। मैनेज पर क्लिक करने के बाद डिवाइस मैनेजर को ओपन करना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ओपन हो चुका है। उसके बाद हमें नेटवर्क अडेप्टर्स को एक्सपेंड करना है इस तरह से। और हमारा यहाँ पर देखिए जो हमारा वाईफाई का नाम था वो ये है। मैं एक बार आपको फिर से दिखा देता हूँ। देखिए ये रहा, आपको भी इसी तरह से चेक कर लेना है। उसके बाद आपको इस पर राइट क्लिक करना है और इसको अनइंस्टॉल डिवाइस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से अनइंस्टॉल कर देना है। जैसे आप अनइंस्टॉल करेंगे तो आपका जो डिवाइस है वो अनइंस्टॉल हो चुका है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं अनइंस्टॉल हो चुका है। और यहाँ से जो आपका वाईफाई का जो आइकन आ रहा था, नेटवर्क अडेप्टर का आइकन आ रहा था, वो भी गायब हो चुका है। तो अब क्या करना है, अब इसके बाद आपको सभी क्लोज करके, सभी विंडोज़ को क्लोज करके आपको अपने सिस्टम को यहाँ से रीस्टार्ट कर देना है। जैसे आपका सिस्टम रीस्टार्ट होगा, रीस्टार्ट होने के बाद आपके सिस्टम में जो प्रॉब्लम आ रही थी, वाईफाई आइकन not show हो रहा था या फिर वाईफाई सिग्नल नहीं आ रहे थे, वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक हो जाएगी और आप वाईफाई कनेक्ट कर पाएंगे। अभी मैंने वाईफाई अभी मैंने अपने सिस्टम को रिस्टार्ट नहीं किया, इसलिए यहाँ पर कनेक्शन किसी तरह का आइकन, नेटवर्क आइकन या फिर सिग्नल नहीं आ रहे हैं। अगर मैं रिस्टार्ट करता हूँ तो ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग हमारी ऑफ हो जाएगी। तो आपको रिस्टार्ट कर लेना है और रिस्टार्ट करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों ये था मेथड वाईफाई को ठीक करने का। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपकी प्रॉब्लम अभी सॉल्व नहीं हुई है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा और इस पर एक और वीडियो बनाकर इस चैनल पर पब्लिश कर दूंगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।